छावनी में तब्दील ये नज़ारा देवेंद्र यादव के घर के बाहर का है। बता दें, बलौदाबाजार कलेक्टर कार्यालय में आगजनी की घटना के मामले में दूसरी बार पुलिस bhilai पहुँची थी। पुलिस की टीम विधायक देवेंद्र यादव को दिन भर गिरफ्तार करने का प्रयास करती रही। दरअसल देवेंद्र यादव को बलौदाबाजार मामले में पूछताछ के लिए बार बार बुलाया जा रहा था। पुलिस ने उन्हें नोटिस भी जारी किया था, लेकिन विधायक की ओर से कोई जवाब उन्हें नहीं मिल पा रहा था। विधायक देवेंद्र यादव पर लोगों का उकसाने का आरोप लगा है। विधायक देवेंद्र यादव की इस तरह गिरफ्तारी से कांग्रेसियों में खासा आक्रोश नजर आ रहा है और सभी ने अपनी मिलीजुली प्रतिक्रिया दी है। वहीं विधायक देवेंद्र यादव की माता भी इस दौरान काफी दुखी और मायूस नजर आई। रुंधे गले से अपने बेटे को वो निहारती रही।
कि द्वेषपूर्ण की गई कार्रवाई है। लगातार सतनामी समाज के बलौदाबाजार घटना में जो जय स्तंभ को जो क्षति पहुँचाया गया, उसके लिए समाज आंदोलन कर रहा था और भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से बनी है, लगातार निर्दोषों को जेल के सलाखों में डालने का काम कर रही है। उसी कड़ी में आज बलौदाबाजार मामले को लेकर देवेंद्र यादव जो एक विधायक है, उनको आज अंदर करना निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी की तानाशाही रवैया को दर्शाता है। हमारे सर्वोच्च नेता राहुल गांधी जी और कांग्रेस पार्टी संविधान के ऊपर विश्वास करती है, हमें अपने संविधान पर पूरा भरोसा है, हमको न्याय मिलेगा।
इस दौरान पूरा सेक्टर फाइव इलाका छावनी में तब्दील रहा। भारी पुलिस फोर्स की तैनाती यहां पर रही। हजारों समर्थकों के बीच में बलौदाबाजार पुलिस देवेंद्र यादव को लेकर गई। इस घटना से कांग्रेसियों में खासा आक्रोश नजर आ रहा है।